पर निकलेंगे ये मैंने आपको पूरा पेश पढ़ा दिया था बच्चों अब आगी का पेश पढ़ने जा रहे हैं दोनों भाई बेहन अपने आप में वारता लाप करते हैं और बड़ा उनको उन बच्चों से लगाओ था दोनों बच्चे बड़ी चाह उसे काम करने लगे शामा मा की आँख बचा करके मटके से चावल निकाल कर लाई केशव ने पत्थर को प्याली का तेल चुपके से जमीन पर गिरा दिया और उसे खूब साप करके उसमें पानी भरा और चांदनी के लिए कपड़ा कहां से आई फिर उपर बगेर चड़ियों के कपड़ा ठहराएगा कैसे और चड़ियां खड़ी होगी कैसे अपस में प्रश्न कर रहे थे केशो बड़ी देर तक इसी उधेर बुन में लगा रहा आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी शामा से बोला जाकर कूड़ा फिंकने वाली टोकरी उठा लाओ अम्मा जी को मत दिखाना शामा वह तो बीच से ही फटी हुई है उस में इसे धूप न जाएगी केशो ने जुन जिला कर कहा तू टोकरी तो ला मैं उसका सुराक बंद करने की कोई हिकमत निकालूंगा इस प्रकार शामा दोड़कर टोकरी उठा लाई केशो ने उसकी सुराक में थोड़ा सा कागज ठूस दिया और उस तब टोकरी को एक टहनी से टिका कर बुला देख शामा ने दिल से सोचा भईया कितने चाला के हैं गर्मी के दिन थे बाबुजी दक्तर गए थे अमा दोनों बच्चों को कमरे में सुला कर खुद सो गई थे लेकिन बच्चों की आँखों में आज नींद कहां अमा जी को बहलाने के लिए दोनों दम रोके आँखे बंद किये मोके का इंतचार कर रहे थे जो ही मालम हुआ कि अमा जी अच्छी तरसे सो गई दोनों चुपके से उठे बहुत धीरे से दरवाज की सिटकनी खोल कर बाहर आगे बच्चों